ये वही जगा है जहां प्रभूष रिराम ने अपने 14 वर्षों के वनमास में से 11 वर्ष यहां बिताए थे ये वही जगा है जहां भरत अपने भाई राम को वापिस अयोध्या मना के ले जाने में असफल रहे थे ये वही जगा है जहां प्रभु श्री राम ने अपने पिता दश्रत का अंतिम संसकार किया था सादुओं की प्रिय जगा मंदाकनी नदी परस्थित ये जगा है चित्रकुट सादुओं की परस्थित ये जगा है चित्रकुट में तो हम चले थे मुंबई से हम दो तीनों में चित्रकुट पहुँचे सबसे पहले हम रोके थे नाखपुर में आपको उसारी जोनी हमने हमारे पिछली वीडियो में दिखाए है तो अब भी हम आज ही चित्रकुट पहुचे है यहां से एक किलोमेटर की दूरी पर राम घाट है तो वहां की जो शाम की आरती है हम वह देखेंगे और शाम का नजाय देखेंगे घाट का यह फेवेस घाट है यहां पे यहां से हम अभी अपनी गाड़ी से नहीं रिक्षा करके वहां पे जा रहे हैं तो वह प्रैसिस भी देखते हैं और यह इस तरह का रोम है यह है श्री जी भवर जो हमने रोम लिया है यहां पड़ा एपड़ेट 2,000 रुपीज में काफी बड़ा रोम है आपको इस रेंज में इसी तरह के यहां पे रूम मिलेंगे और यहां र जगल हम इस साहले हैं इसे पारकिन दिहां अफी बड़ी पारकिंग है 1.2. holes आपके शो यह रहे रहा एंट्रेंस हैं और यह जो रहा है ओ ऑं जो यह यहांन पर यह प्रेमाइस मिलें गाड़ी हम नहीं पर सेह है यह हैं यहां पहुचने के लिए सबसे नियरेस्ट एरपोर्ट है अलाहबाद बम्रॉली एरपोर्ट जो 106 किलोमेटर की दूरी पर स्तित है। या फिर आप काजुराहु एरपोर्ट पर भी आ सकते हैं जो 167 किलोमेटर की दूरी पर है। यहां का नियरेस रेलवे स्टेशन है कारवी जो सिर्फ 8 किलोमेटर की दोरी पर है। राम घाट वे घाट है जहां प्रभु राम नित्य रूप से स्नान किया करते थे। यह वही प्रसित घाट है जिसके बारे में कहा गया है चित्रकुट की घाट पर भई संतन की भीड तुलसी दास चंदन गिसे तिलक देत रगुवीर। पाड़ी लाना मुश्किल है तोड़ा। इस जगह के आप देख सकते हैं मेरे पीछे राम गाट है जो राम गाट है चित्रकुट है वो मंदाकनी नदी पेस्तित है और यह तड़ भी मंदाकनी रिवर पे है इस जगह का महत्व इसलिए क्योंकि यहां पे जो प्रभूश्री राम थे उन्होंने अपने पिता दश्र आते हैं है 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 अब हम यहां से निकन रहे हैं जैसे कि देख सकते सांज हो गई है इन्वाइवन बहुत ही गूप सूरत है बहुत ही मनमोहा कैं यहां का जूबी आंबियंस है बहुत अच्छा है आप यहां पर शाम को आईए ट्राइक करिए और एंज्वाइ करिये और अब हम यहां से जा रहे है होटेल और बाकी की जगह हैं वह हम सुभे रूंते और अमार सब बने रहे हैं सब की स्टोरी ज़मा अधिया अधिया जाम ना पर अधिया अधिया तो फ्रेंट्स हम लोग चेतरकुट पाउच गये थे और मुंबई से चेतरकुट का कुल किलो मेतर था 1407 किलो मेटर और हमारी कार ने ज्टीन प्रेश दिया है 15.2 का दिया है चेतरकुट का सबसे महत्वपून स्थान है कामदगीरी रामघाट से स्नान करने के बाद अधिकतर लोग कामदगीरी परवत के मुख्य दर्वाजे पर आते हैं और वहीं से परिकरमा प्रारंब करते हैं चेतरकुट आने वाले शुद्धालू कामदगीरी परवत की 5 किलोमेटर की परिकरमा पूरी कर अपनी मनो कामनाएं पूर्ण होने की कामना करते हैं इसी परवत के तल पर कामतनात का मंदिर स्थेत है तो गाइस हम आ गए हैं कामदगीरी परवत के इदर और अभी हम परिकरमा कर रहे हैं यह परिकरमा है पाच किलोमेटर की इसमें कामदगीरी परवत के चारों और परिकरमा करते हैं माना जाता है ऐसा गड़ने से आप के समी मनो कामना पूरी होती हैं तो हम यह परिकरमा कर रहे हैं और देखते हैं रास्ते में क्या प्रिकरमा करनी हैं 11 वर्ष के बाद जब प्रभु श्री राम ये जगा छोड़ के जा रहे थे तब चित्रकुट परवत दुखी हो गए उन्होंने श्री राम से कहा आप चले गए तो आपके रहने के कारण ये जगा जो पवित्र हो गई अब इसे कौन पूछेगा तब श्री राम ने परवत को वर्दान दिया कि अब से आप कामद हो जाएंगे और जो आपकी परिक्रमा पूरी करेगा उन्हों सभी की मनोकामनाई पूर्ण होंगी इसलिए इसे कामदगीरी परवत के नाम से जान रहे हैं कि महल मंदिर अभी यहां पर हम चलते हैं अंदर यहां पर बहुत ज्यादा ही बंदर है बहुत ज्यादा तो यहां पर तुलसिदाज जी है वनुमान जी की मूर्ति है तो यह देखिए यह वो जगह है जहां पर चरन जिन है भरत के और राम जी के यह जो पत्थर है इन पर अंपर ध्यान से देखेंगे दोस्त ने कुछ-कुछ उनके चिन बने हुए है जिनके अकार में उनके पाव की अकृति बनी हुई है उई तरह से नहीं बड़ थोड़ी तोड़ी हर जगह पे तो यह आपको मिलता है भरत मिलाव मंदिर में और यह वही जगह है जहां पर जो भरत है वो अपने भाई श्री राम को मनाने आयते कि वह बापिस अयोध्या लौट चले और जो उनके बीच में यह वारतलाप नहीं थी यह वारतलाप इसनी जादा भा जिनके दर्शन आप लोग कर सकते हैं तो यह मंदिर बहुत ही मुख्य मंदिर है यहां जित्रगुत में निकले और यह देखिए यह अभी रोप में से हम जाएंगे उपर के तरफ यह बता दू यहां पर अगर आप नहीं चल जबते हैं तो यहां भी आपको जो ने गाडिय में जाएंगे उससे परिक्रम कर संदू तो यह दिखिए आपको पाउंच गेंगें नक्षमन पारी रोक बेपट्स तो यह इस तरह कि आपको जिसे मेट्रो में कार्ड मिल देना वैसे यहां पर यह कार्ड मिला है और 40 रूपीज नहीं था 75 रूपीज पर परसन है और यह दोनों तरफ का है तो हम बैट गए है रूपे में आप देख सकते हैं पतारी इसमें अवर रोब आएगी थी नहीं और फिर यहां से हम पहार के ऊपर जल्दी पहुँच जाएंगे ऊपर जाएगे सीडिया भी है जिसमें टाइम लगेगा आगर आप चलना चाहते तो चल सते नहीं तो रूपे आखे देने चाहे और यह हम बढ़ रहे हैं ऊपर की तरफ ही एक हुआ ने का श्रीड़ी एक हो आपर सीड़ी है जो यह सारी सीड़ी है चल्नी पढ़ते हो अजना जासरी आवन ताउसरी कम सब्रहेंगा काफी उच्छा है करो जड़ा नहीं है नहीं जहार कर दो यहां दोट दोन दोसा नहीं है प्रन जो में मुड़ा है कर दो फ्रन नहीं कर दोड़ा यह उरोपे से उपर आते हैं तो आप यहाँ पे इस तरह यह जो परिसर हैं यहाँ पे आते हैं यहाँ पे चोटे-मोटे मंदिर हैं में मंदिर यह है लक्षमन जी का मंदिर और यह मनो कामना वाले पत्थर है बस यह दो-तीन चीज़े ही हैं यहाँ पे देखने के लिए इसके हम लोगों ने परिक्रमा पुरी कर ली है कामदगीरी परवत की तो वहां से परिक्रमा करने में हमने सुमे 8 बजे शुरू किया था और 10 बज़े हमारी परिक्रमाद खतम हो गए वहां से 12 मिनिट की दोरी पर हनुमान धारा है यहां पर अभी हमने 70 रुपए पार्किंग चार्जिस दिया हनुमार धारा के लिए यहां पर 700 स्टेर्स हैं यहां पर उपर जाने के लिए और आप उपर रुपवे भी देख सकते तो गैस हम हनुमान धारा के रुपवे एंटरिंस पर खड़े हैं जैसे आप देख सकते हैं यहां पर टिकेट काउंटर है और तीन साल तक फ्री है 3,2,10,107 रुपीज और 10 साल से उपर 145 रुपीज है प्रती यक्ती का ओर यहां से अब हम उपे दो बढ़ते हैं आंस अ की अ मैं पर हम लोग आप देख सकते हैं यह उपर की तरफ आ है एनांप सामने जो देख रहे हैं वारपे छोट्ठ चोटा-चोटा सिडी है यह 700 स्टेर्ज जो आपको लेना पड़ता है उपर जाने के लिए अब हमने जूते चपल रमा कर दिये और अब यहां से भी आप मंदीर की तरफ बोलिए हनमान जी महराज की देखिए हनमान धारा है जो आप लोग देखने के लिए हनमान जी सरकार है उपर से गंगा मया आ 24 घंटे बारो महीना हनमान जी सरकार ने लंका दहन किया था लंका को जलाया था तो लंका जलाने की सरकार के हिर्दय में ज्वाला गर्मी दा ये व्याप रहती थी तो जिस्व में भगवान राम आवद का राज करके मृत्तु लोग से बैकुंठ धाम परम धाम को जाने अब हम परम धाम बैकुंठ धाम को जा रहे हैं और आपको इसी मृत्त लोग में रहना है तब हनमान जी ने प्रश्न किया कि प्रभू हमें इस मृत्त लोग में क्यों रहना पड़ेगा तब भगवान ने हनमान जी सरकार को बदलाया हनमान जी सरकार से कहते हैं कि आप अज इसलिए आपको कहीं आना जाना नहीं है आपको उम्रत्ति लोग में रहना है भक्तों का कल्यान करना है इसके निस्पत आप हमसे कुछ मांगी तब हनमान जी सरकार ने हाथ जोड़के बिंती किया प्रात्ना किया कि भगवन आप हमारे स्वामी होकर के हमें कुछ देना ही चाह तब भगवान शिरी राम हनमान जी सरकार को शिरी अविध्या धाम से लाकर के शिरी चित्वकूर धाम शंकरशन गिरी पारवत्त यहां अस्थान दिया बार्ण से गंगा निकाली सरस्वती गंगा है जो 24 घंटे बारो महीना चलती है हनमान जी के हिरदय की लंका जलाने की ज्वाला को सांति करती है ना जल का आने का पता है कि गंगा मिया कहां से आती है नीचे जाने का भी पता नहीं कहां जाके समाप्त हो जाती है अस्थान में गंगा जी का दर्सन होता है उसी समय जब अस्थान धारा दिया है तो यहां भगवान राम ने हनमान जी सरकार की पा गोटा लगता है तेल सिंदो लगता है आठे का देशी घी का रोट लगता है यही पूजा का महाद में भक्त लोग आते हैं समान लाते हैं कराते हैं भक्तों का कल्यान होता बोलिए हन्मान जी महराज की जै चंद्र की जै है हम लोग पर्टान हो गए है सब जगाए वही है सब जगाए है यहां पर अपने मन से तरहाओ बोलेगा तो यहां पर परिशान है क्योंकि यह न पंडीस लोग जबरदस्ती पैसे लेते हैं पोस्ट करते आपको पैसे देने के लिए हनुमान धारा से हम निकल रहे हैं जानकी कुंड की तरफ जिसकी दूरी है लगबग 6 किलोमेटर और यहां से 12 मिनट है रास्ते आपको हर जगा पे यूँ ही मिलते हैं सोड़ी संक्तरी रास्ते हैं और दोनों तरफ शॉप्स लगी है तो थोड़ा सा संक्रा पतला रास्ता ह हो जाता है और गाउ का ट्राफिक चलता है लेकिन आप ऐसा भी नहीं है कि आप गाड़ी ले जा सकते हैं अफ़मों सकते हैं कि यहां पर यह जानकी कुंड और यह पार्किंग यह रोड पे ही पार्किंग है कि और इसके बाद हमें अंदर जाना है तो हम लोग आ गए है स्वाटिक शीला के इदर जानकी कुंड अब जाए तो एक बद के धान रखे गूगल जो ऑनलाइन मैप दिखाता है ना जानकी कुंड का वो रॉंग लोकेशन दिखाता है वहां पे नहीं है उस लोकेशन पे तो आप लोगों से पूच के या स्वाटिक पार्किंग अरिया पार्किंग चार्जेज और यहां पे अच्छा खासा है बड़ा अभी तो खाली है फिलल अभी चलते हैं इस पर्टिक शीला में चरणचिन के दर्शन करने अगर यात्री चित्रकूट आया है कामत गिरी का दर्फन या परित्मा नहीं लगाया उसका चित्रकूट आना अधूरा तीफरा है फटिक फिल्या जो एफ़ा पत्तर सारे चित्रकूट में नहीं इस पत्तर के ऊपर क्यों बैठा जाता है भगवान क्या किये हैं दोनों चीज में तीन मिनट से मताओं मेरे यहां ताइम में लगता लेकि इसके पहले में आपको यह मता दूं कि यह पत्तर जितना ठंड़ा अभी है जितना ठंड़ा यह मई जून के महिना में भी रहता है सब्सक्राइब करका जैन कववा का रूप बनाया और भगवान की परिच्छा लेने के लिए माता की पैर में चोच मारा जब खून पहने लगा भगवान एक तिनों लोग में भगा लेकिन कोई बचाया नहीं तब भगवान कववा की एक होड़ देते हैं आज भी कववा ए यहां राम बैठे, यहां माता जांती बैठे, यह माता जांती का पहड़ु है इन लाल जुन्नों को चाआ करके प्रेम पूर्वक परित्माघ दूइबाल लगा करके जाव फच्थ रहा है एक परित्माघ गया दोक्रूरी है जान करो चाहें करेंगे तो थर्टी रुपीज रुप्त अवरी का भी पार्किंग चाज्ज अमने पे किया तिया अब हम जाते अंदर कियों से अनुरोद्न है कि आप अच्छांति रखें इसके घर परिभाजोंगे प्रोचादकार में सकलते हैं सब्सक्राइब हैं करेंगे तुब आई कि मैशन्मट्सद्य आणे और करो धो टेंगे जया सब्सक्राइबेर विज़त करते हैं राइक पुर्ज मर एड़ाए पुराणों के अनुसार देफताओं को पता था कि त्रेता युग में श्री राम यहां आएंगे तो देवी देफताओं ने इस गुफा का निर्मान उनके लिए ही किया था मयंग नाम का राक्षस माता सीता को चुपके से देखा करता था तो लक्षमन जी ने जब उसे पकड़ा तो इनी गुफाओं की चट पर उसे दबा दिया और मार डाला कुछ मान्यताओं के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि उस राक्षस को लक्षमन जी ने गुफा के उपर टांग दिया था हवा चलने के कारण वो जब हिलता था तो उससे गुफा में खटखट की आवाज आती थी इसलिए इसे खटखट चोर भी कहा जाता है जबाद कर दो उक्षमन पुफा जाता है कर दो ख़ने कर दो आता है तो फ्रेंज हम आ गए हैं गुप्त गुदावरी धाम में हमारे दर्शन वो चुके हैं तो आप पीछे जो लाइन यह देख रहें सीडिया यहां पर लाइन लगती है तो यहां पर थोड़े थोड़े ग्रूप में अंदर भेजा जाता है विकॉज अंदर बहुती सफ़केटिंग है इसलिए एक छोटा छोटा टुकड़ा जो है लोगों का अंदर भेजा जाता है तो थोड़ा सा आपको इंतजार करना पड़ सकता है दस पांच मिनिट जो है नासिक में उत्पन होती है तो किसी को पता नहीं है कि वो यहां पर कैसे आ गई क्योंकि उनको राम जी की दर्शन करने थे तो उन्होंने अपने पिता जी से आग्या मांगी कि मुझे दर्शन के लिए जाना है तो उनके पिता जी ने मना कर दिया था लेकिन उनको जो हमारे गुप्त गोदावरी के जर्षन हब हो गया है हम आगे हैं तो यहां से हमारे चित्रकुट का दर्षन जो है वो पूरा हो गया है अगर आप सती अनुस्री आश्रम जाना चाहते हैं तो यहीं से कुछ किरोमेटर्स की दोरे पर वो भी है हम यहां से प्रयागराज निकल रहे हैं तो हमें दिन दिन में निकल रहा हैं इसले हम अभी निकल रहे हैं यहां से जो तीन गिंटे की दूरी पे हैं लगबग 130 किलोमेटर तो चित्रकुट की जर्शन हमारे बहुत बढ़िया से हो गए बस यहां पे आपको ध्यानर नहीं कि रास्ते दोड़े से पतले हैं बट आप अपनी गाड़ी से गूम सकते हैं सिर इसी तरह पैसे दे सकते हैं चित्रकुट से प्रयाग राज की दूरी लगबग 128 किलोमेटर यानी तीन गंटे हैं आपको वो सारी जगा आप एक दिन में कवर कर सकते हैं एक दिन एनफ हैं इन जगों को भूमने के लिए और अपनी गाड़ी से भी आप अराम से गूम सकते हैं रहने और खाने के सुविधा वहाँ पे हर बजट में उपलब्त है तो यह देखिए हम लोग अभी आगए है प्रियागराज में और यह है वोटल आदश्ट इसके बारे में हम आपको बताते हैं कर और जो हमारा सफ़र था तीन गंटे का रोड अच्छी ही है बस जो बीच वीच में गाओ शिनेर आती रहते हैं तो तो तोड़ा सा संकरी रास अगर आपको चित्र कुट का वीडियो अच्छा दगाओ धेन हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो लाइक करें और लेटेस्ट वीडियो उप्टेट्स के लिए बैलाई के दबाना ना भूलें